नमस्कार स्वागतिया आपका अमारा बद्रदेश के बुल्टे में रुक करेंगे खबरों का लेकिन उसे पहले नदर आ रहेंगे सिर्खेव पर करोना संकट के बीश मोदी सरकार 2.0 की पहरी सार घिरा बिज़े भी करेगी सास्तो पचास वचोर रह लिया दस करोल परिवार को गिनाएगी सरकार के खाँ करोना को लेकर सास्तो मंतरी नरोतर मिश्रा बोले करोना नियंतर में साही दिशा में आगे बर रहा मधिप्रदेश लोगडाउन की सक्ति के भी शादी पच्चवारी सहब की शादी में जूंक करना चगाव नमास ना शोशे दिस्तंसिंग हो गई शादी पुलिस दर्च किये पायार में युवक को गोरी लगने से वच्चा हरकाम दोस्त कर टेका कर रहे थे शोओ आफ मामले की परतार वेजुटी पुलिस आप देख रहे हैं के नियोज ख़बरों का सार्थी बढ़ेंगे ख़बरों में लेकिन उससे पहले आपको भोपार से बड़ी ख़बर बता दे जहापर कल से खुल सकते हैं बाजार बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं भोपार से जहापर कल से खुल सकते हैं बाजार चर्चा के बाजार बजार करने का लिया जाजा सकता है तैसला बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं भोपार से जहापर ख़ब से खुल सकते हैं बाजार महापौर रहापारियों और करेक्टर के बीच बैठक होगी और बैठक में बजार खोलने को लेकर सर्चा की गई चर्चा के बाद बजार खोलने का लिया जा सकता है फैसला बड़ी ख़बर आपको मुपार से बताने जहापर कल्प देखुल सकते हैं बजार बजार बड़ी ख़बर जापप पूर मंत्री पीची शर्मा ने लिखा पत्र मुखिवंची शिवरास सिंह चोहान को पत्र लिखा गया है पूर मंत्री पीची शर्मा के द्वारा आपको बतादे कि लोगजाओं की दोरान करमचारियों को पूरा वेतन देने की मांगा इस सभी शाष्की ये अर्दर शाष्की निर्दी शेत्रों को लेकर लिखा है पत्र पड़ी कबर वुपार से जापर पूर्व मंत्री पीजी शर्मा ने लिखा मुख्यमंती शिवरा सिंग्चोहान को पत्र लोगजाओं की दोरान करमचारियों को पूरा वेतन देने की मांग की है इस पत्र में सभी शाष्की आर्दर शाष्की निवी शेत्रों को लेकर लिखा है मुख्यमंती शिवरा सिंग्चोहान को पत्र कोरोना को लेकर लगातार सियम शिवरा सिंग्चोहान बैठा कर रहे हैं सियम शुवराद सिंग ने अधिकारियों के साथ करोना से रिपटने के लिए बैठा की और किसानों के प्रती संदेश दिया है। अभी दो महीने पहली तो मैं आया हूं। ग्यहूं खरीदी के भी कोई ब्रवस्था नहीं थी। आती ब्रवस्था हैं बनाई बारदानों का इंतजाम किया। और आज मुझे बताते हैं खुसी है कि कोरोना के करण समय पर खरीदी सुरू नहीं थी। 16 अपरेल को हमने विप्रीत परिस्थितियों में ग्यहूं की खरीदी सुरू की थी। और पच्चीस मई तक पंद्रा लाग तीन हजार किसानों से कुल मिलाकर एक सो चौदा लाग सत्तर हजार मीटिक टन यानी 11 करोड 47 लाग कुंडल गयहूं खरीद चुके हैं। आप से हम सोचिए जवस्था बनाने में हमें कितनी मेहनद करनी पड़ी है। लेकिर आगे भी चिंतित होने की जगवत नहीं है। कुरोणा के कारण, कुछ और परिसानियों के कारण, भारजाने भी डिले हुए हैं क्योंकि व्यवस्था तो सोलाच मिटिक तन की थी। लेकिर हम हर तरफ से मंगा रहे है। इसलिए जहां किसानों का गयहूं नहीं खरीदा गया है वो चिंता ना करें। उन जिलों में जहां गयहूं की खरीदी पूरी नहीं होपाई 31 मई तक गयहूं उपारजित किया जाएगा। लेकिन एक निवेदन आपसे है। अवेवस्था ना हो इसलिए जब आपको SMS किया जाए तभी खरीदी के अंदर पर आएं। दोगच की दूरी बनाएं। मौबर फेस कबर लगाएं। और सुरच्छित अपना गयहूं खरीद गैंद पर बैचें। परेसानी से बचिये हर संबब प्रयासम कर रहे हैं कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। आपका गयहूं खरीदेंगे। और आपने देखा कि दो मईने के बीच में हमने जीरो परसेंट ब्याच पर कर जब फिद देने का फैसला किया। और जीरो परसेंट ब्याच पर भी कर चुकाने की ती थी बढ़ाके अक्तिस में कर दे। दौजार नौसो नब्य करोर रुपया पंद्रा लाग से जादा किसानों के फसल भी मायोजनाक के अंतरगत खाते में डाले। प्रधान मंत्री जी का अभी नंदन तेरा सो पैसट करोर रुपया लगवगा अड़सफ लाग किसानों के खाते में प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी के डाले गए। किसी कारियों के लिए जले हुए ट्रांसफार्मर बिना अत्रिक्त सुल के बदलने का फैसला किया गया। एग नियाने को फैसला कि आगे भी लगातार करते रहेंगे। यह आपकी सरकार है। बहुत बहुत धन्यों। लोगदाउन में किसी भी शादी सबार हुए 50 से जादा लोगों के शाविन होने पर रोख है। मास्क पहनना और शोशिट डिस्तंसिंग का पालन सरूरी है। लेकिन पटवारे साहब की बारात में तरस से कहीं जादा गुना लोग शामिल हो गए थे। देखे पूरी रिपोर्ट को। लोग दाउन की सक्ती के पीश शादी। पटवारी साहब की शादी में जूम करना चगा। ना मार्क ना शोशिट डिस्तंस और हो गई शादी। बरात में जम कर हुआ नाचकाना। बरातियों की गरबडी पर दूले के पिता जी पर F.I.R. पुलित में आई दूले के पिता लोग दाउन में किसी भी शादी समारों में 50 से जादा लोगों के शामित होने पर रोग हैं। और मास्ट पहनना और शोशिट डिस्तंसिक का पालन सरूरी है। लेकिन पटवारी साहब की बरात में तो इससे कहीं जादा गुना लोग शामिल हो गई थे। जी हाँ, राजपुर जिले में एक पटवारी सहब की शादी में दांस करना उनके पिता जी को भारी पढ़िया। दर्सन कुरोना संकत और लॉक्टाउं की संकती के बीच पटवारी सहब की शादी हो रही थी। लेकिन नियम के विपरीत बारात में 50 के बजाएं पूरा गाम ही शामि बदादे की मामला अलीराजपुर जिले के जोबट थाने के बिलासा गाफ का है। जहां के रहने बारे कनुद जोहान नामक शक्स के बेटे की शादी थी। बेटा मदफिदेर सरकार में पटवारी है जिसकी लॉक्टाउन के महौल में भी शादी जोर शोर से हुई। मुटाउन में किसी पी शादी समारों में 50 से जादा लोगों के शामिल होने पर रोग है। मास्ट पहनना और शोशल डिस्टेंस का पालन करना बेहर जरूरी है। लेकिन पटवारी साहब की बारात में तो इससे कहीं जादा गुना लोग शामिल हो गई। वो मास्ट नहीं पहने थी और डांस में मस्त लोगों को शोशल डिस्टेंसिंग का भी थ्यान नहीं रहा। एक दूसे पर जूमते गिरते हुए ये नाशते रहे। करबड़ी बरातियों ने की लेकिन पकड़ में आये दूरे के पिता जी। पुलिस को खबर लगी तो वो दलबल के साथ पह जो प्रस्ता जो है नियम का लंगन था और धारा 188 की तेहत इसका वालेशन किया था इन लोगो तो इसके आदार पर पर पुलिस के दौरा इसमें जो है एक फायर की गई है और लगबग जो है जो जितने लोग शामिल थे उसके लाब जो है मुकदमा कायम किया गया गया गय जी आमें शामील होना क्या पुल सकने है से ग्रामींट शेतर था ग्रामींट शेतर होने के कारण जो है लोग इकत्र अभी जब देश अपनी पूरी ताकत जोकर कुरूना वारत से उबजी महाबारी का मुकाबला करने में लगा है तब तिड़ी दलों के हमलों ने कुछ लाकों की परिशानियों को कई गुना बढ़ा दिया है पाकिस्तान से चला तिड़ी दल भारत के मद्रप्रदेश उत्री गुजरात रदस्तान और यूपी के कुछ लाकों में कोहरा मचा रहा है जिसकी बज़ा से किसान परिशानियों का सामना कर रहे हैं देखे इस रिपोर्ट को अभी जब देश अपनी पूरी ताकत जोग कर करोणा वारस से उपजी महामारी का मुकाबला करने में लगा है तब तिड़ी दलों के हमलों ने कुछ लाकों की परिशानियों को कई गुना बढ़ा दिया है पाकिस्तान से चरा तिड़ी दल भारत के मदरप्रदेश उतरी गुजरात राजस्थान और यूपी के कुछ लाकों में कोहरा मचा रहा है तिड़ीों के आतंग से किसान परेशान है शासी जलियो के जन्द से के अचानक मूविंट जुला प्रशाचन को अलेड पर ला दिया है यहाम जुनता के शास साथ ग्रामीरों से कहा गया है कि विदल के आने के वारे में नियंक्रों गक्ष को सूचित करे टिड्डे उनस्थानों पर जाएंगे जहां हरी घास या हर्यानी है इससे ऐसी जगों पर उनके मूवमेंट के बारे में जानकारी साचा की जानी चाहिए टिड्डी दल का मूवमेंट जो हम देख रहे थे जान से जनपत के अंदर यह वही टिड्डी दल है यह लोकस्ट स्वाम है जो ग्रेगेरियस है लगबग एक से लेके दो किलोमेटर की रेडियस पे यह टिड्डी दल है और खुल मिला कि अगर इनकी संक्या भी गिन दिया जाए कम से कम 40 लाग से लेके 90 लाग तक की इनकी पॉपलेशन है इसमें जो हमारा टीम्स है यह अगरिकल्चर डिपार्टमेंट की यह प्लान प्रोटेक्शन ऑफिसर की यह प्लान सुपरवेजर्स की यह टीयस की प्रतिव लाग में स्थाफित है अब यह एक तरफ से एक डिजा की लगातार आक्रमन शुरू हो गए हैं तेडियों के प्रकोप की कारण बीते साब भी राजस्थान की किसानों को बड़ा नुकसान हुआ था बीते दिनों टिडियों के कुछ दल सीमाबर्ती जिलों से अमजमेर, चैपुर, करोरी, टॉंक, दौसा, समाई, माधोपूर, सह आईता नजिलों में खुसा आए थे, शेतन में पहुचे टिडि के दल को देखकर ग्रामीरों के होश उडगे, शेतन में उड़ रही टिडि के दल ने दो दिन से गाव के आतंक मचा रखा है, लाखों की संक्या में आया टिडि दल गाव के कई पेड़ों को जाड़ चुका चीजों का अधियन करने के बाद, हमने ये डेशन लिया था, कि इन लोग इन टिडि दल की मुवमेंट है, रात में बिल्कुल जीरो हो जाती है, तो रातरी में विश्राम करती है, तो हमारे निगरानी सम्ती के माधियम से सतर करहना, और कहां पे ये बसते हैं, उस पे पे और उसको मारना एक तो ये टाय कर दिया था, कोरोना संकिट के बीच का इराजियों में टिडियों का अतन खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है, फसलों को नुकसान पहुचाने वाले टिडि दल का प्रकोप राधरस्थान में होते हुए महाराष्ट और मध्रप्रदेश तक पहुच गया, इसने मध्रप्रदेश से सथे 66 गर में अलट जारी कर दिया गया है, अधिकारियों की माने तो इन टिडियों ने मध्रप्रदेश राज्यों में तस्तक दे दी है, और 27 सार में प्रदेश में टिडियों का ये सबसे बड़ा हमला बताय जारा है, जिसकी जारी रहने की आश्रंग का जताई जारी है, जानकारों की माने तो अगर समय रहते टिड़ी दल पर काबू नहीं पाए गया, तो राज में 8000 करोड की मुंग फसल का नुकसान हो सकता है, इसके बाद कपास और बिच्ची की फसल भी नश्ट कर सकते हैं, मायकिसानों को जारी दल विश्राम करता है और इसी समय उन पर रसायन छड़का जा सकता है, डैसर पोच के न्यूज इनिया, एक तरफ करोना काल और दूसी तरफ टिडियों का आतंक, लोगों की परिशानियों का सबब बनता जा रहा है, और अब देखने वाली बात होगी कि आखर इन टि आप देख रहे हैं के न्यूज खबरों का सार्थी बेस्ट रिजर्ट, स्माट ग्लास रूप, बेस्ट ट्रांसपोर्ट फैसलिटी, वर्ल्ड ग्लास इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ, माउंट लिट्राज जी स्कूल, उन नाव कोरोना संकट के पलपल की अपडेट आप तक पहुचा रहे हैं सो कोरोना योध्वा सबसे बड़ी पहमारे, सबसे बड़ी कवरेज आप देख रहे हैं के नियूस, खबरों का सार्थी ब्रेके बाद हमारा बंद्रप्टेश की बुल्टे में इबार फिर से आपका स्वागत है और भोपार की लाइफ लाइन कहे जाने वाला बड़ा तलाब अपर लेकना सिर्फ शहर ही आदी से ज़दा अबादी की प्यास बुजाता है बरकि ये हजारों लोगों के परिवार के लिए रोजी रोटी भी जलाता है लेकिन लोगडाउन की वदा से सब कुछ बंद है जो सडके हमेशा कुलजार रहती थी वो सूनी पड़ी है देखे पूरी रेपोर्ट का वीरान जील परिशान कस्तिवाला लोगडाउन में आर्थिक रूप से बोट चालक भूपाल में बोट चालकों को हो रही है परिशानी बड़े तालाब के बंद होने से बोट चालक परिशान भूपाल की लाइफलाइन कहा जाने वाला बड़ा तालाब ना सिर्फ शहर ही आधी से जादा अबादी की प्यास बुचाता है बलगी ये हजारों लोगों के परिवार के लिए रोजी रोटी भी चलाता है लेकिन लॉकडाउन की वज़े से सब कुछ बंध हो गया है जो सडके हमेशा गुलजार रहती थी वो सूनी पड़ी है जिन दुकानों पर भीड उम्ला करती थी वहां ताला लगा हुआ है जो कशितियां बड़े तालाप की लहरों पर इत्राती हुआ चलती थी वो अब बंधी हुई है सिय। अक्सर अपने भाई के साथ बड़ी जील किनारे आकर बैट जाते हैं और बैट कर अपनी कश्ति को निहारते हैं और लॉकडाउन के खुलने का इंतजार करते हैं अजे के पास चार नाव हैं जिसमें 6-8 लोग काम करते हैं अजे बताते हैं कि जब से लॉकडाउन लगा हुआ है तब से हमारी आर्थिक विवस्ता पूरी तरीके से खराब हो चुकी है घर में खाने को भी नहीं है हमने तो कर लिया अपना जैसे तैसे गुजारा लेकिन जो हमारे यहां लड़के काम करते थे वह बहुत परिशान हैं उनकी कोई आर्थिक विवस्ता ठीक नहीं है एक तो हमारी समाज में पढ़े लिखे कम होते हैं हम केवर समाज के लोग हैं तो हमें इस चीज का लाब नहीं मिल पाता, इंतजार है कि किसी भी तरह lockdown खुले, दीपक का कहना है कि lockdown खुलेगा, खुल जाए तो अच्छा ही है, हम भी उस चीज का पालन करेंगे, social distancing पनाएंगे, बोट में 8 लोग बैठाते हैं, बोट में हम 2 लोग बैठाएंगे, बस किसी तरह खुल जाए लोग डाउन लगा है ना, तब से मतलब पूरा लोग डाउन की चक्कर में, हम लोग की मतलब आर्थिक बैठाएंगे, पूरी खराब हो गई, तो घर में खाने को भी नहीं है, राशन, हम तो ठीके, हमार पास बोटे है थी तो हम तो ठीके कर लिया था एक दो महीने, एक महीने चला, जो हमारे दर लड़के काम करते हैं वो फुत परसान है, उन्दी कोई आर्थिक मदस्ता नहीं है, तो कि एक तो हमारी समाज में क्या पढ़े लिखे कम रहते हैं, हम केवड समाज चे लोग हैं, तो हमें इस चीज का मतलब लाब नहीं मिल पाता, अभी मूदी जी ने जो योजना बनाई है, अभी जो नहीं योजना मचकेवड समाज के लिए, नाओ का भीमा और हमारी मचली पालन के लिए, उस चीज के लिए, उस सब काम इला भी नहीं मिलता, हम लोग बोट में रहते हैं, आते हैं, जिस दिन चलती हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं होती, बस घ भोपार बड़ी जील के किनारे छोटा बड़ा कारोबार करने वाले, शायद सभी लोगों की तमन्ना शायद यही होगी, जल्दी से लेक व्यू में रौनक लोट आए, और फिर से विरान सडके गुलजार हो जाए, यहां फिर से टूरिस्ट आए और इनका कारोबार चले, इससे ही अपने परिवार की परवरिश कर सके, डेक्स रेपोर्ट के न्यूज इंडिया. इसमें दच कराई गई थी, फिलाल पुलिस को लाश निकालने पर मैला के गले में एक पतली प्लास्टिक की रस्ती मिली है. खुले की रुषिया और इसमें दच करने अपने पर चले में उसमें परिवारिश के चले में खुले की रहा निकालने परिवारिश के पतली परिवारिश कर सकेली है. बिलेगी तो चलान करवाई की जाएगी। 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 बता देखी दोस्तों के बीच कट्टे का शो आफ करते समय हस्ता हुआ। फिलार पुलिस ने आरोपी दोस्त के किलाफ मामला दचकर मामले की जाएगी। पुलिस ने आरोपी जाएगी। और मदरप्रदेश की बुल्टे में फिलारता ही देखते रहे है के ने उजलियार मसकार। आप देख रहे है के ने उजलियार मसकार।